नाला सोपारा में चक्रवात तूफान निमके बाद लगातार जलभराओ का सिलसिला जारी है नाला सोपारा की वे सडके जो हमेशा ही जरासी बारिश में जलभराओ में लीन हो जाती थी एक बार फिर से मनपा की नाक कटवाने के लिए तस्विरे काफी हैं वो धन जो लगातार लोगों से करोक रूप में वसूल कर जन्ता के लिए दिया जाएगा और उनके लिए काम किया जाएगा जैसे शपक बताने वाले गंगा धरंडी आप देख ले अपनी आखे फाड़ कर कि किस प्रकार से नाला सोपारा जरासी बारिश में फिर से जलमगन हो गया माना की तोक्ते तूफान का कहर जारी है उसकी तेजरफतार और लगातार बारिश परभावित कर रही है संपूर कई सारे तटिये इलाकों को लेकिन नाला सोपारा की ये जगह नाला सोपारा की ये तस्वीरे ये बताती हैं कि त्यरा सी बारिश जल भराओ तो करेगी ही करेगी नाराशुपारा का सेंटरल पार्क यह बताती हैं कि मनपा किस प्रकार से अपने काम को इमानदारी से कर रही है जल है या तालाब समझ में ही नहीं आ रहा है सड़के जमीन पर है या जमीन के नीचे धस्ची गई है दिखाही नहीं दे रहा है दिखिया कैसे जब जल मगन हो चुका है जल भरा हो चुका है और मनपा की अधिकारी डकार मार चुके हैं आखिर ये पैसा गया कहा वो IIT निरी की निरक्षण के बाद में जो उन्होंने रिपोर्ट तयार की क्यों धरातल पर अभी तक लाया क्यों नहीं गया तो आने वाले समय में जब बारिश का मौशन आएगा तब हालात कैसे होंगे ये चेतावनी वाला द्रश्य है अगर अभी सूच-बूश से काम करेंगे तो आने वाले समय में ठीक हो जाएगी व्यवस्था लेकिन अगर अभी भी सोते रहेंगे अपनी कुम्ब करण की नीन तो कहा सही होगा नाला सोपारा का वातावरण ये जल भराओ ऐसे ही होता रहेगा जनता अपनी गाड़ी को चला करने खिसका कर लेके ही जाएगी क्योंकि ये खिसकने वाला महानगर पालिका का गंगा दरंडी आयुक्त है और आयुक्त के कारशेली का ये एक नजारा ये एक उदाहरण सामने है एंटी करप्शन न्यूज नाला सोपारा